रोग, अरे अपराजिता तो, आरे हुकम तो यहाँ पर, तो रिक्षा चला रही है, वाह, रिक्षे वाली अपराजिता, क्या करूं, उनके जाने के बाद तो मुझे ही सारा घर समालना था ना, सारी जिम्मेदारिया मेरे कंदे पर आ गई थी, इसलिए बस मैंने रिक्षा डा बनाने का तू क्या समझ दरीगा तेरे बेटे को नौकरी मिल जाएगी अगर ऐसा होता तो हर इंसान अमीर होता तेरे बेटे को नौकरी मालूमे कौन सी मिलेगी लबर क्लास थी लेवर बनेगा लेवर अरे हुकुम तु ये सब क्या बोल रहा है तुझे अभी बॉलना मा मैंने खाना बना दिया है चलो साथ में बैटके खाना खाएंगे घर पर अच्छा तो ये तेरा बेटा है हाँ ये मेरा बेटा है आब बेटा तुझे ध्याली मजदूरी पर लगवा दूँ मेरा बेटा कोई लेबर नहीं बड़ा बिजनसमेन बनेगा बिजनसमेन और मुझे अपने बेटे के ऊपर घर्व है घर्व देखा प्राजी था इसे भेज़ दे मेरे साथ मैं लगवा दूँआ इसे द्यारी पर वरना भूखे मत होगे देखे आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं मैं आज नौकरी के लिए काया था अब मेरी जौब नहीं लगी तो इसमें मेरी के गलती है देखे बगवान के घर में देर है लेकिन अंधेन नहीं एक दिन मेरी जौब ज़रूर लगेगी समझे आप तुरू देने गया था ना नौकरी लेने तो नहीं आप यहां पर खड़े में मैं आपका कब से बेट कर रही हूं वो गाड़ी तो चली नीरी तेख यह मेरी बेटी शहर के सबसे बड़े कॉलिज में पढ़ती है यहां से पढ़लिक कर बाहर जाएगी और अच्छा पैसा कमाएगी और देख तेरा बेटा बनेगा बिकारी वैसे डैड यह फटीचर लोग कौन है अब आप इंजे से लोगों से बात करते हो क्या अंकल जी मैंने आप से सलाह नहीं मागी है और आप मेरी मम्मी से ऐसे उल्टा नहीं बोल सकते वरना आपके लिए अच्छा नहीं होगा समझे आप बढ़ापे में इंसान अच्छे काम करता है लेकिन आपकी तो अकल इसे घास चड़ने कही है उल्टे पर उल्टा बोले जा रहे है और मेरी बात कान खोल के सुलो अंकल जी आप अगर मेरी जिंदगी में कभी जौब नहीं भी लगी ना मैं कुछ भी नहीं कर पाया ना भूखा भी मर रहूंगा तब भी आप से एक रुप्या नहीं लूँगा समझे आप अब चुपचा आप यहां से निकल जाईए और आपके लिए अच्छा नहीं होगा बता रहा हूं अरे बेटा ये बुड़ा बच्पन से ही पागल है इसकी बातों पर ध्यान मत दे अरे बेटा ज्यादा जरम होता हो अपराजीता मेरी बच्पन की दोस्त है मैं तो इस से ऐसे ही मजाग कर रहा था कला पराजीता मेरी गाली खराब हो गई है मुझे आगे एक तक छोड़ आ बेट छोड़ दो तुझे घर ये लो मा खाना खाओ अरे वाँ मेरे बेटे ने खाना बनाया तो इतना बड़ा हो गया है मा चक्क तो बताओ कैसा है अरे बेटा तूने बनाया तो खाना बढ़िया ही होगा ना ये क्या बात हो ही मा आपने चक्क भी नहीं और बोल रहो बढ़िया बनाया है आप पहले चक हो बस इसे आचा ठीक है रूख वाके में ही बहुत तेस्ती खाना बनाया है भाई मेरे बेटे ने तो मेरे लिए बनाया है मा कैना मैंसे देखा नहीं जाता आपका दुख दो आप दिन बार काम करती हैं खाना बनाती हैं तो मा सोचता हूँ कि छोटे बुटे काम में आपकी हैल्पी कर दो देखना मा जब मेरी जॉब लग जाएगी ना तो मा आपके सब दुख मिटा दूगा आपको एक काम निकरने दूगा अच्छा मा वो बताओ ना उस सुबह बुढ़ा कौन था जो आपसे उल्टा सिदा बोल रहा था अरे बेटे उस बुढ़े को भूल जा छोड़ उसे वो मेरे बच्पन का दोस्त है और पैसे होने के कारण बहुत घमंडी भी है हमें क्या लेने देना उससे छोड़ मा वो बहुत जादा बत तमीज हमें को बहुत जादा गुस्सा आरता हो उस पर उसकी बेटी पह तमीज ही निया बोलने की उने तो कोई बात नहीं बेटा जैसे वो है वैसे हम थोड़ा ना बनेंगे मा वो बात तो सही है लेकिन उसे तमीज होना चाहिए ना बोलने का यह तो तू सही क्या रहा है पिटा पर वो घमंडी है पैसो का घमंड है उसको ना छोड़ छोड़ खदम कर तू अपना खाना खा इतना प्यार से तू मेरे लिए खाना बना गर लाया टेस्टी जिस्टी पहले मैं वो खाऊंगी ठीक है माँ अब भात जबान चल रहे थी अपने आप तो मेरा बाप बता रहा था बेटा तुम मुझे अशग वर्वार में तुम्हारा बाप नहीं है तु मेरा बाप नियुक्ण जिआ वहां पग्म्रास् कर रहा था तो मेरे के वह हुआ कर्थ है लेकिन मैं कुछछ नहीं को पूली सिर्फ इसी लिए कि मैं तुझे कुछ कहती है लिए तो यह हुआ प्रम लोगों के सामने इससे लिए मैंने कुछ नहीं कहा चुक चाहनी कहा है मेरे सामने ना बकवास मत कर समझा मेरे जादा दिमाग खराब वाना तो तुझे इस घर से भाहर फेक दूँगी तु अब तक इस घर में टिका हुआ है सिर्फ और से इसे रिये क्योंकि तु सच में मेरा बाप है और इसी बात की इज़त करती हुआ कि तु मेरा बाप है बस एक यही वजाय है तेरे इस घर में अब तक टिके रहने की वरना मैं तुझे कपका इस घर से बाहर फेक चुकी होती लेकिन यह मत सोची की कि तो कुछ भी करता रहेगा और मैं कुछ नहीं काऊ नहीं मेरा दिमाग खराब करेगा ना तो तुझे घर से भार पेकने मुझे दो सेकर नहीं लगेंगे अब यही ख़ड़ा रहेगा क्या ज़दे क्या काम कर अपना और धंक से करियो शेखर बेटा ओ शेखर बेटा जी मा आया हाँ जी मा बोलो क्या थाम है शेकर बेटा, आज ना गॉंक एहां से डिनर का वो आया है, कि आज डिनर करने के लिए आओ, तो मैं ये कहते हैं जदी से रेडी होजा उसके खाना खाने चलते हैं, माँ मैं नहीं जाने वाला उसके घर है, बहुत ज़्यादा बत्तमीज हैं वो लोग, अरे बेटा, ये बत्त बत्तमीज है, निक्चड़ा है, बहुत घमंडी भी है, पर एक बाद बताओं, उससे पैसा होगा घमंडा है, थोड़ी बहुत बेस्ती कर देता, और कुछ नहीं है, देख बेटा तो ट्रेंशन मतले, और पड़े बुद्धों को मना नहीं करा करते, बो तो ऐसे करी देते ह तो जल्दी से जाके तियार हो, मैं भी तियार हो जाती हूँ, ठीक है? देखा अपराजीता, मैंने कहा था ना, तेरा बेटा कुछ कर नहीं सकता, यहां भी चपलों में आ गया, चलो आओ, स्प्री का खाना बैठ कर खाओ, मामे ने आपसे कहा था ना, कि यह बहुत जादा बत्तमीज हैं, मैंने मानी नी था यहां आने का, मैं जा रहा हूँ, अरे मेरी मजाग करने की आदत है, तो मैं मजाग कर रहा था, आओ बैक, खाना खा कर जाना बेटा, अच्छा प्राजिता, पनीर खाएगी, बहुत महँगा आता है, मेरा लैपटॉप कहा रखा है? बेटा, वो बहार रखा हूँगा था, मैंने अलवारी में रख दिया है, तो ज इतनी बार समझाए ना मैंने, कि मेरी सीजों को हाथ मत लगाये कर, हजार बार बोच के और फिर भी समझनी आता है, इस घर में उतना ही काम किया कर, जिस काम के तु लायक है, उससे जदा फाल तो काम मत किया कर, ये क्या तरीका अपने से बड़ों से बात करने का, तुमारे आजी हैं वो, और तुम उनसे ऐसे बात कर रही हो, अबे हो, तुझे किसने बोला, कि तु हमारे फैमिली मेंटर के बीच में बोले हां, और तुम लोगों को यहां किसने बुलाया, अच्छा, तुने अब यहां पर यह प्लैनिंग किया, तु इन लोगों को बुला कर, अप आज के बाद मैं मेरी चीजों को हाथ मत लगा देओ, वरना ते लिए अच्छा नहीं होगा, अंकल जी वैसे तो आपके पास बहुत पैसा है, लेकिन आप बहुत जादा गरीब हैं, रिष्टों के मामिले में, आप उस दिन बहुत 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 आपको बड़ जड़ बोल रहे हैं अपनी बेटी के बारे में खूब तादी की आपको अपनी बेटी पर खूब प्रौड फिल हो रहा था, ऐसी है आपकी बेटी, आपसे बत्मी से बात करती है, इसी चीच पर प्रौड है आपको बेटा, क्या बताओं तुम्हें, ये मेरी होलाद, इतनी कैसे विगड़ गई, मुझे खुछ पता नहीं चला रहा है अंकल जी जो कुछ भी हो रहा है, इसके जिम्मेदार कहीं न कहीं आप ही है वो कहते हैं ना, बोया पेड़ बबूल का, तो आम कहां से खाए जो इंसान बोता है, वही रोपता है आपने पैसा तो खूब कमाया, लेकिन आपने कभी अपने बच्चों की और ध्यानी नहीं दिया आज के जमाने में जो अधिकतर बच्चे नहीं प्राप्त कर पा रहे हों, चीज क्या है पता आपको वह चीज है संसकार, अगर बच्चों को अच्छे संसकार सिखाए जाएं, अच्छी आदते सिखाए जाएं, तो बच्चे कभी बिगडेंगे ही नहीं अंकल जी, आपको खूब घमंड होगा अपनी दौलत पर, अपने पैसे पर, लेकिन असल माइने पर ये घमंड करने की चीज है ही नहीं घमंड इंसान को कभी पैसे का करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि पैसा तो कोई भी कमा सकता है असल माइने में जो चीज कमानी मुश्किल है, वो होती है परिवार की संपन्नता परिवार की एकता, देखें ना, हम आपसे पैसे के मामले में बहुत ज़ादा गरीव है लेकिन मैं, मेरी माँ, हमारी परिवार एक साथ पैठ के रोज खाना खाते है एक दूसरे के दुखदर्दों को समझते है अगर मेरी को हलकिसी चोट भी लगती है, तो मेरी माँ, बोखला जाती है और माँ की हलकिसी तब्यत तक खराब होती है, तो मेरी आँखों से आँसों निकलने लगते है हमारी परिवार में बेश्चक पैसा नहीं है, लेकिन हम लोग एक दूसरे के दुखदर्दों को समझते है अगर हम ऐसे किसी एक की भी तब्यत खराब हो, खाना न खाए, तो दूसरा बंदा भी खाना खाता ही नहीं है सच कहूं तो परिवार यही है आज के जमाने में जहां कहीं लोग पैसा खूब खमा लेते हैं, लेकिन उनके परिवार में आई दिन कलेश होते रहते है एक दूसरे से बात तक नहीं करते हैं लोग जगरते हैं, महनों तक एक दूसरे से बाते नहीं करते हैं अदे उस परिवार का फाइदाई क्या है जहां पर एक इनसान दूसरे इनसान से बात ही ना करें परिवार का सदस्य से बात ही ना करें परिवार किसलिए होता है इनसान को मोरल सपोर्ट देने के लिए होता है इनसान को खुशी में खुशी का हैसास कराने के लिए होता है और दुख में धानदस देने के लिए होता है, अगर ये सब कुछ परिवार में नहीं है तो परिवार का होना व्यारत है, अंकल जी मैं तो यही कहूँगा, कि आगे से पैसे का खमण कभी मन दिखाना हूँ अगर जी मैं तो आपके करम आपके पास लोट क्या है, अब बस आप एक ही चीज कर सकते हैं, वह यह कि अपने आचरण में सुधार ला सकते हैं, अपने व्यवहार में सुधार ला सकते हैं, हो सकता है कि आपकी जिंदगी में कुछ जो और बेकाल लिखाओ, वह कुछ हद तक और आपकी जिंदगी थोड़ा सही हो जाए, और आप अपनी बेटे की चिंता मत कीजिए, जैसे आपके करम आपके पास लोट के आए हैं, वैसे एक दिन उसे भी ठोकर खानी पड़ेगी, वो भी ठोकर खाएगी, पच्ताएगी, और तब उसे ऐसास होगा कि माबाप की अस लगता है कि एक अच्छी वालाद का क्या फर्ज होना चाहिए, आप लोगो को जो भी लगता हो आप जरूर बताइएगा, बिसिकली इस दुनिया में कई लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि उन्होंने पैसा कमा लिए तो बहुत बड़ी जग जीत ली, लेकिन असल माइने मैं इनसान जंग तब जीता है जब उसका परिवार एक साथ रहता हो, परिवार में प्रेम हो, आपके पास करोड़ू रुपिया भी हो और परिवार में प्रेम नहों, आए दिन कलेश हो, तो उस मैंसे का कोई फायदा नहीं, इनसान का जिंदगी का जो में मकसद होता है वो इससे कही ना कही परिवार में खुशी का माहौल तो रहता ही है, बलकि साथ इसाथ जो छोटे बच्चे होते हैं, वो भी कुछ अच्छा ही सीखते हैं, उनके अंदर भी कुछ ऐसी भावनाई उत्पन होती हैं, जिससे वो फ्यूचर में परिवार की महत्वता को समझते हैं इसलिए हमेशा कोशिस करें कि परिवार के साथ बने रहें, और कोशिस करें कि दिन में कम से कम एक बार तो परिवार के साथ पैटके खाना जरूर खाएं, आपस में बातचीत जरूर करें, क्योंकि जब परिवार संगठित होता है, परिवार एकत्रित होता है, तो फिर उस हरा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है उस परिवार की ताकत ही अलग होती है परिवार की हमेत को समझें और वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को जा सदा लाइक करें शेयर करें मिलते हैं आप सभी लोगों जल देख नई वीडियो में एक नई स्टोड़ी के साथ